नमस्कार दोस्तो स्वावत है आपका एक पर फिरसे न्यूप्रिशन 99 में दोस्तो आज मैं आपको बताऊंगा आमला के फायदे के बारे में दोस्तो आमला को इंग्लिश में इंडियन गूसपरी भी बोलते हैं और इसे संस्क्रीट में आमल की भी बोलते हैं दोस्तों आपने कभी सोचा नहीं होगा कि इतना छोटा सा दिखने वाला आमला आपको कितने ज़्यादा फाइदे दे सकता है और सबसे अच्छी बात ये है कि इसे आप किसी भी रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं कुछ लोग इसका juice इस्तिमाल करते हैं, कुछ लोग इसका अचार लेना पसंद करते हैं, आप इसे चून के रूप में भी इस्तिमाल कर सकते हैं, इसका मुरबा भी ले सकते हैं, और इसकी चटनी भी बना सकते हैं, या फिर इसकी candies भी आती हैं, तो आप देखे किसी भी और आमला आपके रोग प्रति रोदक किशमता को बढ़ाता है और इम्मुनिटी बूस्ट करता है जिससे आपको कोई सर्दी खांसी जुकाम बललते मौसम में ऐसी कोई शिकायत नहीं रहती आमला में सबसे ज़्यादा वेटामिन C पाया जाता है जो कि एक स्ट्रॉंग वाइटामिन है एक 100 ग्राम आमला में आपको 445 एमजी तक वाइटामिन C मिल जाता है यह एंटी बैक्टिरियल एंटी कैंसर और एंटी इंफ्लामेट्री होता है तो आपको बहुत ज्यादा अच्छा फाइदा मिलता है वाइटामिन C से या फिर अगर आप आते हैं तो चलिए अब बात कर लेते हैं कुछ में में फाइदों के बारे में आमला के आमला आपके आखों के लिए बहुत अच्छा है यह आखों की रोशनी को बढ़ाता है आमला का सेवन मोतिया बिंद रोतोंदी और आखों की अन्य बिमारियों को सुधार में लाता है आवला और शेहत दोनों को इकठे लेने से रोशनी अच्छी रहती है और अगर आपको आखों में इंफेक्शन वगएरा रहती है या फिर कोई स्क्रमन वगएरा रहता है तो वो ठीक होता है अगरा इसका फायदा है कि आवला से आपके बड़े हुए केलेस्ट्रोल को भी देढ़ा है तो आप उसे कम करने के लिए या कि कन्ट्रोल करने के लिए आमला को अपनी डाक में एड़ कर सकते हैं आवला डायबिटिक लोगों के लिए भी बहुत अच्छा है और आपकी बलड शूगर लैवल को भी कन्ट्रोल करता है दोस्तो आमला का एक और फायदा है जो कि सबसे ज़्यादा माना जाता है वो है कि आपके बालों के लिए बहुत अच्छा है आपको बालों की कोई भी समस्या है जैसे कि समय से पहले आपके बाल सफेद हो रहे हैं आपके बाल बहुत ज़्यादा जड़ रहे हैं आपके बालों में सिक्री या फिर डेंडरत हो र अगर आप अपने बालों में से किसी भी तरह की प्रॉबलम को कम करना चाहते हैं जैसे कि जूए है या फिर याफो कम करना चाहते है तो आमला का मास्क वुझा गएरा जैसकि अलोवेर ओईल में में इसका पाौडर मिलाकर ₹्यव में अगर आप आमला जूस को रोज पीते हैं अपनी डायट में ऐडisé करते हैं तो आपकी Red Bloodlium का थे अगर आपकी हड़ियां कमभूर हैं तो आप अगर आमला लेते हैं तो आपकी हड़ियां भी मजबूत रहती हैं और कोई खत्रा नहीं रहता अगला इसका फायदा है कि अगर आपके किड्नी स्टोन है, स्टोन की प्रॉबलम है तो आप दवाई के साथ सार डक्टर की बताई हुई दवाई के साथ सार आमला जूस का सेवन भी करेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा फायदा मिलेगा और आपका स्टोन जल्दी निकलने में या फिर कम होने में मदद मिलेगी आमला की सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें वेटमिन C होता है और यह आपके पेड के लिए बहुत अच्छा है यह आपके मेटाबोलिजम को फास्ट करता है जिसे कि आपकी पाचन करिया अच्छी होती है अगला इसका फाइदा है कि अगर आपके गले में कफ या फिर खराश उगरा रहती है जैसे कि मौसम उगरा चेंज होता है तो ऐसी प्रॉबलम हो जाती है अगर आप अद्रक के रस के साथ आमला का रस दोनों मिक्स करके लेंगे तो आपको बहुत ज्यादा मिलेगा जो अगला इसका फाइदा है वो है कि मोटापया आज कल मोटापय की समस्या बहुत ज्यादा हो गई है जब आप मोटे होते हैं तो आपको बहुत ज्यादा चीज़ें यूज करते हैं हर तरह की चीज़ यह इस्तेमाल करने के कोशिश करते हैं तब आप अपनी डाइट में अगर आमला रस भी इस्तेमाल करेंगे तो आपको मोटापे से शुटकारा पाने में थोड़ी बहुत इससे भी मदद मिल जाएगी तो यह फैट बर्न का भी काम करता है या फिर मोटापे को या फिर वेट कंट्रोल करने को वेट बैलेंस करने का भी काम करता है तो दोस्तो इतने जारा पाइदे हैं आमले के या फिर आमला रस के तो अगर आपको वीडियो अच्छे लगी है तो प्लीस वीडियो को लाइक कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कीजिए थैंक यू थैंक यू सो मच